नमस्कार, BYJU'S exam prep IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है और आज हम 14 मार्च के द हिंदू समाचार पत्र में आए कुछ महत्वपूर्ण समाचारों का विश्लेषण करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का समाचार विश्लेषण। सबसे पहले ये जान लेते हैं कि आज के इस सत्र में हम किन-किन विषयों पर चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले रूस पर जो प्रतिबंध लगाए गए हैं उसका असर इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की कार्यप्रणाली पर क्या पड़ने वाला है, इसको आधार बना करके जो न्यूज आया है हम उसकी यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं। यूक्रेन पर रूस का आक्रमण और भारत की ऐसी स्थिति में नैतिक जिम्मेदारी क्या होनी चाहिए, इसको आधार बना करके जो एडिटोरियल आया है हम उसकी भी यहाँ पे चर्चा करेंगे। नागरिकों के द्वारा कर का भुगतान करने का अनिच्छा क्यों जताया जाता है, इसको आधार बना करके जो एडिटोरियल आया है हम उसकी भी यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं। और पाकिस्तान के द्वारा भारत से मिसाइल दुर्घटना की संयुक्त जांच करने की मांग की गई है, इस न्यूज को भी हम यहाँ पर देखेंगे। और रूस यूक्रेन वॉर के कारण उत्तरी अफ्रीका में जो खास संकट उत्पन्न हुआ है, इस न्यूज की भी हम यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं। और सबसे अंतिम में इन विषयों पर आधारित मुख्य परीक्षा के अभ्यास प्रश्नों पर भी हम चर्चा करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज के इस सत्र को। आज के पेपर के टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट पेज पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज आया जिसका शीर्षक है the functioning of the ISS after sanction और ये टॉपिक समान अध्ययन दो अंतर्राष्ट्रीय संबंध और समान अध्ययन तीन साइंस एंड टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 24 फरवरी को रूस के द्वारा यूक्रेन पर जो आक्रमण किया गया उसके बाद यूएस और अन्य पश्चिमी देशों के द्वारा रूस पर कई तरीके के प्रतिबंध लगाए गए और यहाँ पर रूस पर टेक्नोलॉजी को लेकर के प्रतिबंध लगाया गया, रूसी बैंकों पर प्रतिबंध लगाया गया और इसके जवाब में रूस के द्वारा भी कुछ पलटवार किया गया है। यहाँ पर 3 मार्च को रूसी अंतरिक्ष एजेंसी रॉस्कोमोस ने ट्वीट किया कि वह अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन के रूसी खंड में संयुक्त प्रयोगों पर जर्मनी के साथ सहयोग नहीं करेगा और यहां पर रॉस्कोमोस स्वतंत्र रूप से इसका संचालन करेगा। यहां पर एजेंसी के द्वारा यह भी कहा गया कि वह यूएस को दिए गए चौबीस आर वन एटी इंजन को सेवा नहीं प्रदान करेगा, यानी कि उसकी सर्विसिंग नहीं करेगा और आर वन एटी वन इंजन की आपूर्ति बंद कर देगा। तो यहां पर रूस के द्वारा जो उसकी भूमिका है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में, उसको ध्यान में रख करके कुछ बातें कही गई हैं जो कि काफी महत्वपूर्ण हैं। यहां पर आपको ध्यान में रखना है कि अगर हम इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की बात करें तो आईएसएस का निर्माण पांच अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष एजेंसियां अमेरिका के नासा, रूस के रोस्कोमोस, जापान के जेएक्सए, कनाडा के अंतरिक्ष एजेंसी और यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी के वैज्ञानिकों के सहयोग से किया गया है। और यहां पर इन सभी देशों की आईएसएस के संचालन में, उसके रखरखाव में कोई ना कोई भूमिका होती है।
यहां पर अगर हम रूस की बात करें तो रूस का यहां पर यह भूमिका है कि वह इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की कक्षा में सुधार करता है और उसके द्वारा जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के यात्री होते हैं उन्हें पृथ्वी से आईएसएस और आईएसएस से पृथ्वी में लाया जाता है। और यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट बात आपको यह ध्यान में रखना है कि चूंकि आईएसएस बहुत ही बड़ा स्ट्रक्चर है, बहुत ही भारी है और इसीलिए आईएसएस पूरी तरीके से जीरो ग्रेविटी स्पेस में नहीं है और यह थोड़ा सा ग्रेविटी का सामना करता है और इसके कारण आईएसएस की कक्षा को बार-बार ठीक करना पड़ता है और यहां पर ये जो काम है वह रूस के द्वारा किया जाता है। और इसी को देखते हुए रूसी अंतरिक्ष एजेंसी के प्रमुख ने यह कहा था कि अगर रूस पर ऐसे प्रतिबंध लगाए जाएंगे, टेक्नोलॉजी के ट्रांसफर पर प्रतिबंध लगाए जाएंगे, तो इसका असर कहीं ना कहीं अंतरिक्ष स्टेशन पर भी पड़ेगा और जो रूस की जिम्मेदारी है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को उसकी कक्षा में सही तरीके से लाने की, इस पर भी इसका असर पड़ सकता है। यानी कि इसका मतलब है कि अगर रूस के द्वारा ये काम रोक दिया गया तो आईएसएस समुद्र या जमीन पर गिर जाएगा। और यहां पर आपको ध्यान में रखना है कि इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को अंतरिक्ष मलबे से दूर रखने के लिए इसकी कक्षा को वर्ष में लगभग ग्यारह बार सही किया जाता है और ये सारे काम रूस के द्वारा किए जाते हैं। तो यहां पर इसी बात को समझाने का प्रयास किया गया है कि आखिर रूस की जो जिम्मेदारी है वह इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में क्या है और यह कितना महत्वपूर्ण है, और इसीलिए रूस के द्वारा पश्चिमी देशों को धमकी भी दी जा रही है और इसीलिए रूस के द्वारा यूएस और अन्य पश्चिमी देशों को धमकी भी दी जा रही है कि अगर उसने सहयोग करना बंद कर दिया तो आईएसएस यानी कि इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन अपनी कक्षा से भटक कर समुद्र में या जमीन पर गिर सकता है, जो कि काफी भयावह है। इसी न्यूज में यह समझाने का प्रयास किया गया है कि आखिर आईएसएस को कक्षा में इसी न्यूज में यह समझाने का प्रयास किया गया है कि आखिर इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को कक्षा में ठीक करने की आवश्यकता क्यों पड़ती है। आपको ध्यान में रखना है कि जैसा कि मैंने पहले ही कहा कि आईएसएस पूरी तरीके से जीरो ग्रेविटी स्पेस में नहीं है और इसीलिए ग्रेविटी का असर उस पर पड़ता है और वह धीरे-धीरे अपनी कक्षा से भटक जाता है। और यहां पर अगर आईएसएस के द्वारा रास्ता बदला गया तो इसका टक्कर अंतरिक्ष मलबे से हो सकता है, जिसके कारण स्टेशन को नुकसान पहुंच सकता है और इसीलिए उसे कक्षा में बार-बार स्थापित करना एक बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य है जो कि रूस के जिम्मे है। यहां पर यह भी समझाने का प्रयास किया गया है कि क्या रूस के द्वारा जो बात कही जा रही है वह सही हो सकता है, यानी कि रूस क्या इस प्रयोग से पीछे हट सकता है। यहां पर यह कहा गया है लेखक के द्वारा कि पहले भी ऐसे मौके बहुत आए हैं जब रूस और अमेरिका के बीच में संघर्ष बढ़े हैं, लेकिन इसका असर इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के संचालन में नहीं पड़ा है।
और यहाँ पर अभी भी मार्च में दो ऐसे मिशन हैं जो कि इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन से जुड़े हुए हैं। यहाँ पर यह कहा गया है कि 18 मार्च के लिए दो मिशन की योजना है और इसमें एक मिशन में दो रूसी और एक अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री को पृथ्वी से इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में ले जाना है और 30 मार्च को यह योजना बनाई गई है कि यह मिशन आईएसएस से एक अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री को पृथ्वी पर लेकर के लौटेगा। और यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि ये जो योजना है वह अपने समय से आगे बढ़ रहा है। तो यहाँ पर लेखक के द्वारा यह कहा गया है कि भले ही रूस और अमेरिका के बीच में इन दिनों रिश्ते अच्छे नहीं हैं, लेकिन इसका असर इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के कामकाज पर नहीं पड़ेगा। और जो साइंस की भावना है दोनों देशों के बीच में, उसके कारण ये लगता है कि यहाँ पर जो मिशन बनाए गए हैं वह अपने समय से पूरे होंगे। यहाँ पर यही बताया गया है कि इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को एक बार उसकी कक्षा में सही तरीके से स्थापित करने में 7 से 8 टन फ्यूल का जरूरत पड़ता है और यहाँ पर अगर रूस के द्वारा इस काम में देरी किया जाता है तो ज्यादा से ज्यादा फ्यूल की आवश्यकता होगी और यहाँ पर जो खर्च है वह काफी बढ़ जाएगा। यहाँ पर इस बात का भी चर्चा किया गया है कि क्या यह सच है कि रूस को अपने देश पर आईएसएस के दुर्घटनाग्रस्त होने का खतरा नहीं है। यहाँ पर यह बताया गया है कि आईएसएस की जो कक्षा है वह ज्यादातर रूसी क्षेत्र में नहीं है और इसीलिए अगर आईएसएस दुर्घटनाग्रस्त होता है, अगर पृथ्वी पर गिरता है तो यहाँ पर रूस पर इसका असर नहीं पड़ेगा। यहाँ पर यह कहा गया है कि अगर इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पृथ्वी पर गिरता है तो इसका असर भूमध्य रेखा के आसपास वाले जो देश हैं उन पर पड़ सकता है। लेकिन यहाँ पर यह संभावना जताई गई है कि अगर इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन धरती पर गिरता भी है तो यहाँ पर उसके अलग-अलग मॉड्यूल को अलग कर दिया जाएगा, जिससे वह पृथ्वी के वातावरण में घुसते ही जलकर राख हो जाएगा। तो यहाँ पर इस बात की संभावना पर भी लेखक के द्वारा अपनी बातों को रखा गया है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है ये, इसको आप लोग जरूर ध्यान से पढ़ेंगे। आइए एक और एडिटोरियल की हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर 6 पर एक एडिटोरियल आया जिसका शीर्षक है no ovation for India stand on Ukraine war और ये टॉपिक समान अध्ययन 2 अंतर्राष्ट्रीय संबंध से जुड़ा हुआ है। हम लोगों ने यूक्रेन के वॉर पर बहुत ज्यादा कवरेज किया है, बहुत सारी बातें आपके सामने रखी गई हैं और इस एडिटोरियल में भी यूक्रेन वॉर को लेकर के कुछ इंपॉर्टेंट मुद्दों को उठाया गया है। यहां पर आप सभी जानते हैं कि भारत के द्वारा यूएन में रूस के खिलाफ जो प्रस्ताव लाया गया था उसमें वोट नहीं दिया गया है।
भारत इस वोटिंग से एब्सेंट रहा है। और यहाँ पर लेखक के द्वारा यह कहा गया है कि यूक्रेन पर रूस का जो आक्रमण हुआ है वह कहीं ना कहीं दुनिया के सबसे बड़े देशों में से एक देश भारत, जिसे हम सबसे बड़ा लोकतंत्र मानते हैं, उसके ऊपर काफी नैतिक जिम्मेदारी डाल दी है। हालांकि भारत ने यूनाइटेड नेशन में जो निंदा प्रस्ताव लाया गया था उस पर वोट डालने से इनकार कर दिया, वो वहां से एब्सेंट रहा। और इसी को लेकर के लेखक का ये कहना है कि भारत की ये जो स्थिति है उसके कारण भविष्य में दुनिया के बाकी देशों के साथ जो भारत के संबंध हैं उस पर इसका असर बहुत ज्यादा पड़ने वाला है। यहाँ पर लेखक के द्वारा ये कहा गया है कि भारत को अपनी विदेश नीति के सिद्धांत को उजागर करने की जरूरत है, अपनी प्रतिबद्धता जाहिर करने की जरूरत है। और यहाँ पर भारत का ये कहना कि भारत रक्षा उपकरणों के लिए रूस पर बहुत ही ज्यादा निर्भर है और इसके अलावा सुरक्षा परिषद में पाकिस्तान के मुद्दे पर रूस के समर्थन की उसे आवश्यकता है और इसीलिए भारत आक्रमण की निंदा नहीं कर सकता है, क्योंकि अगर वो ऐसा करता है तो रूस उससे नाराज हो सकता है। यह आशंका सही नहीं है। यहां पर लेखक का यह साफ-साफ कहना है कि भारत को अपनी विदेश नीति को लेकर के अपना रुख स्पष्ट करना होगा दुनिया के देशों के सामने। और यहां पर जो दो बातें कही गई हैं भारत के द्वारा, एक तो रक्षा उपकरणों की आपूर्ति का मामला और दूसरा यूएन में पाकिस्तान के खिलाफ रूस के समर्थन का मामला, ये कहीं से भी भारत की छवि को अच्छा नहीं करेगा दुनिया के देशों के सामने। और यहां पर भारत के द्वारा जो बयान दिए गए हैं यूएन में, उससे कोई भी देश आश्वस्त नहीं है और इससे अंतर्राष्ट्रीय मामलों में जो भारत के सिद्धांत हैं उसकी प्रतिबद्धता में कमी की ओर सभी देशों का ध्यान आकर्षित हुआ है। यानी कि जो दुनिया के दूसरे देश हैं वो यह समझेंगे कि भारत महत्वपूर्ण मुद्दों पर कोई स्टैंड नहीं लेता। यहां पर लेखक के द्वारा यह भी कहा गया है कि अगर भारत आज यूक्रेन का समर्थन नहीं करेगा तो अगर भारत पर कभी चीन के द्वारा इसी तरीके का आक्रमण किया गया तो यहां पर विश्व मंच पर भारत का कोई भी साथ नहीं देगा। जिस तरीके से यूक्रेन पर रूस के द्वारा आक्रमण किया गया है उसकी निंदा भारत ने नहीं की है, तो अगर भारत पर भी चीन या किसी दूसरे देश के द्वारा आक्रमण किया जाता है तो यहां पर दुनिया के बाकी देश भी उस आक्रमण की निंदा नहीं करेंगे। यहां पर लेखक के द्वारा कुछ परिस्थितियों का भी चर्चा किया गया है और यह बताने का प्रयास किया गया है कि 1950 के दशक में भारत के प्रति जो पश्चिमी देशों का रुख था वो काफी उदासीन था। 1947 में संयुक्त राष्ट्र में कश्मीर के मुद्दे पर पश्चिमी देशों के द्वारा पाकिस्तान का समर्थन किया गया था। दूसरी ओर उस समय का जो सोवियत संघ है, जो कि आज का रूस है, उसने भारत को कई मौकों पर बचाया और सोवियत संघ के द्वारा कई बार संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में अपने वीटो पावर का इस्तेमाल किया गया। लेकिन अगर हम आज के समय देखें तो करीब 75 साल बाद यह स्थिति बदल चुकी है। यहां पर पश्चिम के जो देश हैं वह अब भारत को ज्यादा महत्व देते हैं पाकिस्तान के मुकाबले, जबकि रूस पाकिस्तान को प्रोत्साहित कर रहा है। तो यहां पर जो स्थिति है वो भी बदला हुआ है और इसीलिए कुछ लोगों का ये कहना कि अगर भारत रूस के खिलाफ मतदान में भाग लेता है या फिर यूक्रेन के पक्ष में बोलता है तो इससे रूस भारत से नाराज हो जाएगा और उसका असर भारत पर ज्यादा गहरा पड़ेगा, यह सही नहीं है। यहां पर लेखक के द्वारा यह साफ-साफ कहा गया है कि जो दो बातें बताई जाती हैं कि भारत रूस से बड़ी मात्रा में हथियार खरीदता है, यह एक कारण है कि भारत रूस के खिलाफ नहीं बोलता, यह सही नहीं है। यहां पर यह बताया गया है लेखक के द्वारा कि रूस के अलावा भी भारत के द्वारा बहुत सारे डिफेंस इक्विपमेंट पश्चिमी देशों से खरीदे गए हैं और यहां पर एक बहुत बड़ा मार्केट है हथियारों का, जहां से भारत अच्छे और उन्नत दर्जे के हथियार खरीद सकता है। और यहां पर जो दूसरा कारण बताया जाता है कि चूंकि रूस यूक्रेन वॉर कहीं ना कहीं रूस और पश्चिमी देशों के बीच में जो एक सर्वोच्चता की लड़ाई है उसका परिणाम है, इससे भी भारत ये नहीं कह सकता कि भारत को इसमें शामिल नहीं होना चाहिए या भारत को इस युद्ध के बारे में कोई भी एक स्टैंड नहीं लेना चाहिए। यहां पर लेखक के द्वारा ये कहा गया है कि ये जो युद्ध है वह भले ही पश्चिमी देशों और रूस के बीच में जो रस्साकसी है उसका परिणाम है, लेकिन यहाँ भारत को अपने सिद्धांतों के अनुरूप अपना पक्ष रखना चाहिए। अगर रूस के द्वारा कोई गलती किया गया है तो यहाँ पर भारत को रूस की निंदा करनी चाहिए, ये सोचे बिना कि उसका असर भारत और रूस के संबंधों पर कैसा पड़ेगा। यहाँ पर अगर भारत कोई स्पष्ट स्टैंड नहीं लेता है, रुख नहीं अपनाता है, तो यहाँ पर भारत का जो इमेज है पूरी दुनिया में वो खराब होगा और कहीं ना कहीं भारत की ये छवि बन जाएगी कि वह रूस और चीन के साथ किसी भी हालत में खड़ा रहेगा। यहाँ पर लेखक के द्वारा यह साफ-साफ कहा गया है कि रूस और चीन डेमोक्रेसी यानी कि लोकतंत्र नहीं है, लेकिन भारत में लोकतंत्र है और इसीलिए भारत को दुनिया में कहीं भी किसी बड़े देश के द्वारा जब किसी कमजोर देश पर आक्रमण किया जाता है, वहां पर सत्ता परिवर्तन करने का प्रयास किया जाता है, तो उसे एक स्पष्ट स्टैंड लेना चाहिए, जिससे दुनिया को यह समझ में आए कि भारत आगे चल करके अंतर्राष्ट्रीय मामलों में एक बड़ी भूमिका निभा सकता है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है ये। और यहाँ पर जो दो आर्गुमेंट दिए जाते हैं कि क्यों भारत के द्वारा रूस के खिलाफ जो प्रस्ताव आया था उसमें वोट नहीं दिया गया, उसको काउंटर करने का प्रयास किया गया है और यह बताने का प्रयास किया गया है कि अगर भारत को भविष्य में बड़ी भूमिका निभानी है अंतर्राष्ट्रीय मामलों में तो उसे सही को सही और गलत को गलत कहना सीखना होगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है, इसको भी आप लोग जरूर ध्यान से पढ़ेंगे। आइए एक और न्यूज की हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट पेज पर एक न्यूज आया जिसका शीर्षक है understanding citizen reluctance to pay tax, और ये टॉपिक समान अध्ययन दो शासन से जोड़कर हम देख सकते हैं क्योंकि यहाँ पर पारदर्शिता को लेकर के बात कही जा रही है। यहाँ पर यह बताने का प्रयास किया जा रहा है कि आखिर क्यों नागरिकों के द्वारा टैक्स चोरी की जाती है या फिर करों को सही तरीके से जमा नहीं किया जाता। यहाँ पर अमेरिका में जो शोध हुआ है टैक्स को लेकर के उसका अध्ययन किया गया है और यहाँ पर कहा गया है कि उसके जो रिजल्ट आए हैं वो भारत जैसे देशों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ पर यह बताने का प्रयास किया गया है लेखक के द्वारा कि अगर हमें करों का भुगतान करने के लिए नागरिकों को प्रोत्साहित करना है तो उसका एक तरीका यह हो सकता है कि हम नागरिकों को यह जानकारी दें कि उनका पैसा कहां-कहां खर्च हो रहा है। और जिस तरीके से यहां पर अमेरिका में यह शोध किया गया उसकी यहां पर चर्चा है। आपको यहां पर मैं शॉर्ट में बता देता हूं। यहां पर जो अमेरिका में एक्सपेरिमेंट किया गया उसमें लगभग 2000 लोगों को यह बताया गया कि उनके द्वारा जो टैक्स का पैसा दिया जाता है वह एजुकेशन पर खर्च होता है। और यहां पर लोगों को यह बताया गया कि वे जो टैक्स देते हैं उसका लगभग 50% पब्लिक एजुकेशन यानी कि शिक्षा पर खर्च किया जाता है। तब यहां पर यह देखा गया कि लोगों के द्वारा टैक्स छूट के जो आवेदन दिए जाते हैं उसमें भारी कमी देखी गई। यहां पर लोगों को पहले यह पता था कि मात्र 14% टैक्स का पैसा ही पब्लिक एजुकेशन पर खर्च किया जाता है, लेकिन जब लोगों को यह बताया गया कि यहां पर 14% नहीं बल्कि 50% पैसा एजुकेशन पर खर्च किया जाता है सरकार के द्वारा, तो यहां पर लोग टैक्स देने के लिए आगे आए और जो टैक्स में छूट के लिए आवेदन किया जाता है उसमें भारी कमी देखी गई। और इसी को आधार बनाकर के यहां पर लेखक के द्वारा यह कहा गया है कि अगर भारत में भी हमें टैक्स को प्रोत्साहित करना है, यह प्रोत्साहित करना है कि नागरिक अपने टैक्सों को भरें, तो यहां पर भी सरकार को यह बताना होगा कि टैक्स का पैसा उसके द्वारा कहां-कहां खर्च किया जाता है। यहां पर अगर सरकार यह जानकारी देती है लोगों को कि उनके द्वारा जो टैक्स दिया जाता है उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा लोगों के स्वास्थ्य, शिक्षा और सड़क आदि पर खर्च किया जाता है, तो यहाँ पर निश्चित ही लोगों के द्वारा टैक्स ज्यादा दिया जाएगा। लेकिन यहाँ पर भारत में यह देखने को मिलता है कि भारत में लोग इसलिए टैक्स चोरी करते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि सरकार उनसे टैक्स लेती है, लेकिन उसके बदले में सरकार के द्वारा उन्हें कोई भी सुविधा नहीं दिया जाता। और यह बहुत बड़ा कारण है जिसके कारण लोग भारत में टैक्स देना नहीं चाहते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि उनका पैसा डेवलपमेंट के कार्यों में खर्च नहीं हो रहा है। और अगर भारत में भी सरकार लोगों को यह समझाए कि उनके द्वारा जो पैसा दिया जाता है वह सरकार के द्वारा स्वास्थ्य योजनाओं में, उनके बच्चों के एजुकेशन में, देश में इंफ्रास्ट्रक्चर के विकास में खर्च किए जाते हैं, तो कहीं ना कहीं नागरिकों के द्वारा टैक्स ज्यादा दिया जाएगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है ये। और जो मुद्दा यहाँ पर उठाया गया है शॉर्ट में कि अगर नागरिकों को ये पता चल जाए कि उनका टैक्स का पैसा उनके डेवलपमेंट में खर्च किया जाता है, तो यहाँ पर नागरिक ज्यादा से ज्यादा टैक्स देंगे, सरकार का टैक्स रेवेन्यू भी बढ़ेगा। इसको यहाँ पर समझाने का प्रयास किया गया है, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। और अगर सरकार ऐसा करती है तो यह सही दिशा में उठाया हुआ एक कदम होगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है, इसको भी आप लोग जरूर रिवाइज करेंगे। आइए एक और न्यूज की हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर सिक्स पर एक एडिटोरियल आया जिसका शीर्षक है अनगाइडेड मिसाइल, और यह टॉपिक समान अध्ययन दो अंतर्राष्ट्रीय संबंध से जुड़ा हुआ है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 9 मार्च को भारत की तरफ से अचानक गलती से दागी गई एक मिसाइल सीमा पार जाकर के पाकिस्तान में गिरा और जिसको लेकर के पाकिस्तान के द्वारा बहुत ही तीखी प्रतिक्रिया की गई है। और यहां पर पाकिस्तान ने शनिवार को यह मांग की कि वह भारत के साथ मिलकर के यहां पर संयुक्त जांच करना चाहता है, यानी कि पाकिस्तान के द्वारा इस मामले की संयुक्त जांच करने की मांग की गई है। साथ ही साथ यहां पर पाकिस्तान के द्वारा यह कहा गया है कि भारत उसको यह बताए कि क्या मिसाइल वास्तव में उसके सशस्त्र बलों के नियंत्रण में था या फिर कुछ दुष्ट तत्वों के द्वारा ऐसा काम जानबूझकर के किया गया है। तो यहां पर पाकिस्तान के द्वारा संयुक्त जांच की मांग की गई है और और भी कुछ क्वेश्चन भारत से पूछे गए हैं। यहां पर लेखक का यह कहना है कि पाकिस्तान के द्वारा जो संयुक्त जांच की मांग की गई है वह बिल्कुल अनुचित है, लेकिन भारत को भी सच्चाई से रूबरू होना चाहिए। आपको ध्यान में रखना है कि भारत के द्वारा इस दुर्घटना को लेकर के उच्च स्तरीय कोर्ट ऑफ इंक्वायरी का आदेश दे दिया गया है, लेकिन यहां पर लेखक के द्वारा यह कहा गया है कि भारत एक जिम्मेदार परमाणु शक्ति है और उसकी जो वैश्विक छवि है वह काफी अच्छा है, खास करके परमाणु हथियारों को लेकर के। और यहाँ पर भारत के द्वारा जो अपनी छवि बनाई गई है वह उसकी दशकों के संयमित शब्दों और विचारशील कार्रवाई से बनी है। हालांकि दुनिया के देशों को भारत का जो परमाणु कमान है उसकी सुरक्षा और तकनीकी क्षमताओं को लेकर के कभी भी संदेह नहीं रहा है, लेकिन भारत को खुद से इस दुर्घटना के बाद अंतर्राष्ट्रीय समुदाय को विश्वास में लेने के लिए और बहुत सारे उपाय करने चाहिए। यहाँ पर लेखक के द्वारा यह कहा गया है कि भारत की ओर से कोई आधिकारिक शब्द नहीं आया है जिसमें यह कहा गया हो कि यह कौन सा मिसाइल था, जिसके बारे में पाकिस्तान ने दावा किया है कि वह उसके क्षेत्र में 124 किलोमीटर अंदर जाकर के गिरा है। यहाँ पर पाकिस्तान के द्वारा यह कहा गया है कि यह मिसाइल ध्वनि की गति से तीन गुना अधिक गति से ट्रेवल कर रहा था और चालीस हजार फीट की ऊंचाई पर यात्रा कर रहा था और यह सतह से सतह पर मार करने वाला मिसाइल है। और यहाँ पर अनुमान ये लगाया गया कि यहाँ पर जो दुर्घटना हुई है उसमें ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल शामिल है। और आप सभी जानते हैं कि ब्रह्मोस का इस्तेमाल आर्मी, इंडियन एयरफोर्स और नेवी तीनों के द्वारा किया जाता है। लेकिन यहाँ पर भारत के द्वारा कोई भी आधिकारिक सूचना नहीं दी गई है कि यह मिसाइल कौन सा था। यहाँ पर सुरक्षा कारण इसके हो सकते हैं। लेकिन यहाँ पर लेखक के द्वारा एक और दुर्घटना का जिक्र किया गया है। आप सभी को याद होगा कि फरवरी 2019 में जब बालाकोट दुर्घटना हुआ था तो यहाँ पर उसके एक दिन बाद जब भारत और पाकिस्तान के लड़ाकू जेट एलओसी के पास डॉग फाइट में लगे हुए थे, उसी दिन श्रीनगर से टेक ऑफ के तुरंत बाद बड़गाम में एक M I seventeen V five helicopter दुर्घटनाग्रस्त हो गया था। और यहाँ पर जब इस दुर्घटना की इंक्वायरी की गई तो यह बात सामने में आया कि इंडियन एयरफोर्स के स्पाइडर मिसाइल के द्वारा इस हेलीकॉप्टर को शूट किया गया था, यानी कि भारत ने अपने ही हेलीकॉप्टर पर इस मिसाइल का प्रयोग किया था। और यहाँ पर इसकी चर्चा करते हुए लेखक का यह कहना है कि भारत को परमाणु और अन्य सैन्य संपत्तियों को संभालने की उसकी जो क्षमता है उसके बारे में दुनिया के देशों में कोई संदेह ना रहे, इसीलिए भारत को ऐसे प्रयास करने चाहिए जिससे इस संदेह की कोई भी गुंजाइश ना रहे। और यहाँ पर भारत को ऐसे मामलों की जांच करनी चाहिए। लेकिन यहाँ पर लेखक के द्वारा यह साफ कर दिया गया है कि पाकिस्तान के साथ या फिर किसी अन्य अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी के साथ मिलकर के यह जांच करना उचित नहीं होगा। लेकिन भारत को अपने हिसाब से सुरक्षा को लेकर के और बहुत ज्यादा पुख्ता इंतजाम करने पड़ेंगे ताकि दुनिया के देश भारत पर भरोसा कर सकें, जो भरोसा उन्होंने किया है वह कायम रह सके। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दा यहां पर उठाया गया है लेखक के द्वारा, इसको भी आप लोग जरूर ध्यान से पढ़ेंगे।
आइए एक और न्यूज़ की हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर 11 पर एक न्यूज़ आया जिसका शीर्षक है ahead of Ramzan North Africa faces food crisis as prices rise, और यह टॉपिक सामान्य अध्ययन 3 मुद्रास्फीति से जुड़ा हुआ है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि रूस और यूक्रेन वॉर के कारण पूरी दुनिया में महंगाई के लक्षण दिख रहे हैं। पेट्रोल के दाम बढ़े हैं, यहाँ पर सेमीकंडक्टर की कमी की आशंका जताई जा रही है और इसके अलावा नॉर्थ अफ्रीका में जो फूड के दाम हैं उनमें भी महंगाई देखने को मिल रहा है और नॉर्थ अफ्रीका के देश बहुत ही गंभीर फूड क्राइसिस से गुजर रहे हैं। यहां पर आपको ध्यान में रखना है कि ट्यूनीसिया, मोरक्को और लीबिया जैसे देश यूक्रेन और रूस से बड़े पैमाने पर गेहूं का आयात करते हैं और रूस और यूक्रेन के बीच में जो युद्ध हो रहा है वह कहीं ना कहीं इस आयात को प्रभावित करता है, जिसके कारण इन देशों में गेहूं के दाम बढ़ते जा रहे हैं। और यहां पर कुछ लोगों को यह डर है कि यह कहीं ना कहीं इन देशों में भूख और अशांति का कारण बन सकता है। आपको यह ध्यान में रखना है कि पिछले दशक में बहुत सारे अरब देशों में जो विद्रोह हुआ था उसका एक बहुत बड़ा कारण उन देशों में महंगाई था। उन देशों में जो खाद्य कीमतें बढ़ी थीं उसने इन आंदोलनों में बहुत बड़ी भूमिका निभाई थी। लोगों के द्वारा अपनी सरकारों का विरोध किया गया था और बहुत सारे देशों में सत्ता परिवर्तन भी देखने को मिला था। और कहीं ना कहीं वही स्थिति फिर से इन देशों में बनती जा रही है, क्योंकि यहाँ पर एक तो भूखमरी बहुत बड़ा समस्या है और जिस तरीके से गेहूं के दाम वहां पर बढ़े हैं उससे जनता में असंतोष बढ़ता जा रहा है। यहां पर डेटा दिया गया है कि लीबिया 75% गेहूं रूस और यूक्रेन से आयात करता है। मोरक्को भी इसके लिए रूस और यूक्रेन पर निर्भर है। यानी कि अगर यह युद्ध जल्द से जल्द खत्म नहीं हुआ तो इन देशों में भारी महंगाई देखने को मिल सकती है खाद्य कीमतों में। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है ये। और रूस और यूक्रेन युद्ध का असर दुनिया पर और क्या-क्या पड़ने वाला है, इसको अभी हमें और विश्लेषण करने की जरूरत है। आगे आने वाले दिनों में ऐसे न्यूज हमें और देखने को मिलेंगे। आइए अब इन विषयों पर आधारित मुख्य परीक्षा के अभ्यास प्रश्नों पर चर्चा कर लेते हैं। यहां पर क्वेश्चन नंबर 1 है, कर अनुपालन में सुधार करने का एक प्रभावी तरीका लोगों को जागरूक करना हो सकता है कि सरकार कर राजस्व कैसे खर्च करती है। इस कथन पर चर्चा करें। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और यहां पर आपको यह समझाना है कि किस तरीके से सरकार लोगों को यह जागरूक करे कि लोग ज्यादा से ज्यादा टैक्स दें, कर की चोरी ना करें।
और यहाँ पर उस मुद्दे का आप जिक्र करें जिसका हमने चर्चा किया था टॉपिक में, जहां पर यह समझाने का प्रयास किया गया था कि अगर सरकार ये बताती है कि उनके द्वारा जो टैक्स दिया जाता है वह सरकार के द्वारा उन्हें ही शिक्षा के रूप में, स्वास्थ्य के रूप में, अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर के रूप में लौटाया जाता है, तो यहां पर जनता टैक्स चोरी नहीं करेगा। लेकिन यहां पर आपको समस्या का भी जिक्र करना है। यहां पर आपको यह समझाना होगा कि जनता को यह लगता है कि वे टैक्स तो देते हैं, लेकिन सरकार के द्वारा स्वास्थ्य पर, शिक्षा पर, इंफ्रास्ट्रक्चर पर कोई भी खर्च नहीं किया जाता, जिसके कारण लोग यहाँ पर टैक्स चोरी करना शुरू कर देते हैं ताकि वे कुछ पैसे बचा सकें, जिसका उपयोग वे अपने बच्चे की पढ़ाई पर, परिवार के स्वास्थ्य पर खर्च करने में करेंगे। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और यहाँ पर समस्या के बारे में भी आपको जिक्र करना है और उसके समाधान के बारे में भी जिक्र करना है। आप यहाँ पर जो एक्सपेरिमेंट हुआ है यूएस में, उसका भी एग्जाम्पल दे सकते हैं अपनी बात को रखने के लिए। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरूर इसको लिखने का प्रयास करें। आइए अब क्वेश्चन नंबर टू पर चर्चा कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, यूक्रेन पर रूस के आक्रमण ने दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र के रूप में भारत पर काफी नैतिक जिम्मेदारी डाल दी है। भारत की विदेश नीति पर इसका क्या असर पड़ा है, विश्लेषण करें। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहां पर उन सभी मुद्दों का आप चर्चा करें जिस पर हमने एडिटोरियल पर चर्चा करते समय प्रकाश डाला था। यहां पर आपको यह बताना होगा कि किस तरीके से भारत के द्वारा जो दो बड़े कारण गिनाए जाते हैं, एक कि भारत रूस के हथियारों पर अत्यधिक निर्भर है और दूसरा कि यह जो युद्ध है वह रूस और पश्चिमी देशों के संघर्ष का नतीजा है और इसमें भारत को नहीं पड़ना चाहिए। ये दोनों के दोनों जो दलीलें हैं इनमें कोई दम नहीं है। और यहां पर आपको यही बताना होगा कि एक लोकतंत्र होने के नाते भारत को दुनिया के किसी भी देश में अगर कोई अन्याय होता है तो उसके बारे में अपना सख्त रवैया जाहिर करना चाहिए। और अगर भारत अभी यूक्रेन के साथ खड़ा नहीं होगा तो कहीं ना कहीं अगर भारत पर इसी तरह का हमला चीन या पाकिस्तान के द्वारा किया जाता है तो दुनिया का कोई देश ऐसे हमलों में भारत का भी सहायता नहीं करेगा। तो इस तरह का पूरा विश्लेषण आपको यहां पर लिखना होगा। आशा करता हूं कि आपको आज का ये समाचार विश्लेषण पसंद आया होगा। सारे टॉपिक्स बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, जिन मुद्दों को यहाँ पर उठाने का प्रयास किया गया है उनको आपको समझना होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप जरूर इसे लाइक करें, शेयर करें और दूसरों को भी सब्सक्राइब करने के लिए प्रेरित करें। तो मिलते हैं समाचार विश्लेषण के अगले अंक में, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।